Hello friends, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे हम गेहूं के आटे से बनाकर तैयार करेंगे। और सबसे बड़ी बात, ये नाश्ता बहुत ही कम समय में सिंपल तरीके से झटपट बनके तैयार हो जाता है। बनाने में बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो देर किस बात की, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लिए हैं एक कप गेहूं के आटा। आप इसे ग्राम में वजन करेंगे ना तो ये 200 ग्राम जितना होगा। और इसी के साथ हम इसमें डाल लेंगे एक चौथाई कप बेसन। आप चाहे तो इस नाश्ता को सिर्फ गेहूं के आटा से भी बना सकते हैं, लेकिन बेसन डालने से ना ये नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला। साथ में ही हम इसमें डाल रहे हैं स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ही डालिएगा। और अब हम इन सभी चीज़ों को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें हम बहुत कम मसाला डाले हैं। इस नाश्ते को हम बहुत ही कम तेल मसाला में बनाकर तैयार करेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हम इसमें एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी को डालेंगे और मिलाते हुए इसका हम लम्स फ्री घोल बनाकर तैयार करेंगे। एक बार में पानी डालने से इसमें लम्स बनने लगेगा, यानी कि गांठें गुठलियाँ बनने लगेगी। इसलिए आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी को डालिएगा और इस तरह से इसको अच्छे से मिलाते हुए इसका हमें घोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर इस घोल को बनाने के लिए हमें पूरा आधा कप चार चम्मच पानी लगा है। और ये देखिए घोल हमारा बनकर तैयार हो गया है। घोल की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, नहीं ज़्यादा गाढ़ा है नहीं ज़्यादा पतला है। तो इसी तरह से घोल की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो अब हम इस घोल को ढककर रेस्ट पर रख दिए हैं। घोल रेस्ट कर रहा है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ गैस पर हम एक पैन रखे हैं, इसमें डाल लिए हैं एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होते ही आधा छोटा चम्मच काला वाला सरसों डाल दिए हैं, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा डाल दिए हैं। साथ में ही हम इसमें एक छोटा चम्मच उड़द के दाल डाल दिए हैं और इसी के साथ दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डाल दिए हैं। हरा मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गैस के फ्लेम यहाँ मीडियम रखे हैं और इसे चलाते हुए थोड़ी देर पकाएंगे जीरा और राई को क्रैकल होने तक। जैसे ही जीरा और राई क्रैकल होने लगेगा तो इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज के बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हम चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर पकाएंगे, यानी कि प्याज को सॉफ्ट होने तक। जैसे ही प्याज यहाँ पर हमारा सॉफ्ट होने लगेगा तो इसी स्टेज पर इसमें हम डालेंगे कुछ हरी सब्जी। तो हरी सब्जी में हम डाल रहे हैं दो चम्मच जितना बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और साथ में ही हम इसमें डाल रहे हैं एक मीडियम साइज़ के बारीक कटा हुआ टमाटर। आप चाहे तो इसमें और हरी सब्ज़ी अपने पसंद के डाल सकते हैं, यानी कि गाजर भी कद्दूकस करके चाहे तो डाल सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डाल दिए हैं एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद एक बार अच्छे से चला लेंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चुटकी जितना नमक। नमक हम पहले ही घोल में डाले हुए हैं, इसलिए नमक यहाँ पर ज़्यादा नहीं डालिएगा, थोड़ा सा ही डालेंगे। साथ में हम इसमें डाल दिए हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और अब हम इन सभी सब्ज़ी को चलाते हुए थोड़ी देर पकाएँगे, यानी कि सब्ज़ी को सॉफ्ट होने तक। और हाँ, अगर आप इसमें शिमला मिर्च नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे टमाटर और प्याज से ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी हमारा सॉफ्ट हो गया है, तो अब हम गैस के फ्लेम बंद करके इसे नीचे उतार लेंगे और यहाँ पर जो अभी हम घोल बनाए थे उसका ढक्कन हटा लेंगे और इस घोल में हम इस तड़का को डाल देंगे। तो इस तरह से इस नाश्ते में तड़का लगाकर इसको बनाएंगे ना तो ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार बनाकर देखिएगा, बिना चटनी बिना सब्जी के ही मन करेगा ये नाश्ता ऐसे ही पूरा खा जाए। तो इतना टेस्टी और इतना सॉफ्ट ये नाश्ता बनता है। तो यहाँ पर इस तड़का को डालने के बाद इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिएगा ताकि इस तड़का के फ्लेवर इस घोल में अच्छे से चला जाएगा। यहाँ पर इसको मिलाने के बाद मैं आपको एक बार इसे उठाकर इसका कंसिस्टेंसी को दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं घोल के कंसिस्टेंसी इसी तरह से होनी चाहिए, नहीं ज़्यादा पतला और नहीं ज़्यादा गाढ़ा। घोल हमारा तैयार है, तो इसको लेकर हम आ गए हैं गैस के तरफ और गैस पर रखे हैं एक तावा। और अब हम तावा में तेल लगा लेंगे। तावा में तेल लगाने से तावा चिकना हो जाएगा, तो जब इसमें हम नाश्ता बनाएंगे तो नाश्ता इसमें चिपकेगा नहीं। तो अब यहाँ पर जो हम घोल बनाए थे उसमें से एक करछी घोल लेंगे और तावा के बीच में यानी कि सेंटर में डालेंगे और घोल के ऊपर इस तरह से करछी को घुमाते हुए इस घोल को फैला लेंगे और इसको इसी तरह से थोड़ी देर लो फ्लेम पर पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद जैसे ही ऊपर से ड्राई हो जाएगा तो इसके ऊपर तेल लगा लेंगे और इसके बाद इसको हम पलट लेंगे, पलट कर दूसरे साइड भी पकने देंगे। और इसी तरह से इसको हम अलटते पलटते हुए सभी side low to medium flame पर गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। तो ये देखिए इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है, नाश्ता अच्छे से सेक गया था तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं और इसी तरह से बाकी नाश्ता बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद।